Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class 9th के Maths के सिलेबस के बारे में। तो हम लोग को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या-क्या चीज़ें नहीं पढ़नी है, सब कुछ मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो देखो, जिन भी बच्चों के पास पुरानी वाली एनसीईआरटी है ना, तो पुरानी एनसीईआरटी में जो भी डिलीटेड टॉपिक्स हैं वो आप लोगों को मैं बताऊंगी, ठीक है। और जिन भी बच्चों के पास नई वाली एनसीईआरटी है, न्यू एनसीईआरटी, ठीक है, तो उनको तो सब कुछ पढ़ना है, उनको कुछ भी चीज़ अवॉइड नहीं करनी है, एक भी टॉपिक नहीं छोड़ना है। तो अगर आप लोग न्यू बुक्स लेके आ रहे हो तो आप लोगों को बस मैं ओवरऑल बताऊंगी मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह, और एनसीईआरटी में जितनी चीजें हैं वो सब कुछ आपको पढ़नी है, ठीक है। बट जिन बच्चों के पास पुरानी एनसीईआरटी है, जिन्होंने मे बी कहीं से खरीद रखी हो पुरानी वाली या फिर अपने सीनियर से ले ली हो, तो वहां पर क्या चीजें डिलीटेड हैं, क्या आपको नहीं पढ़ना है, वो भी आपको साथ के साथ मैं बताते जाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये सारी यूनिट्स हमें पढ़नी है। सबसे पहली यूनिट है नंबर सिस्टम, ये आती है हमारे 10 नंबर की, ठीक है। उसके बाद है अलजेब्रा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूनिट है हमारी 20 नंबर की। फिर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, बहुत ही सिंपल है और बिल्कुल बेसिक्स है यहाँ पर, जो कि 4 नंबर के आएंगे। फिर आती है geometry, which is very very important, most important, क्योंकि ये है 27 नंबर की। Then हमें मेंसुरेशन देखना है जो कि आने वाला है 13 नंबर का। Then हमें सिर्फ स्टैटिस्टिक्स पढ़नी है, प्रोबेबिलिटी नहीं पढ़नी है, और ये है 6 नंबर की। टोटल जो हमारा पेपर आने वाला है वो 80 नंबर का आएगा और 20 हमारे इंटरनल असेसमेंट के होते हैं, जैसे वाइवा हो जाएगा आपका, ठीक है, कुछ टेस्ट हो जाएंगे। तो ये नंबर 20 आपको तब मिलते हैं और ये हमारा थ्योरी का पेपर होता है, उसका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। अब देखो जी, जिनके पास भी पुरानी एनसीईआरटी है, ये टॉपिक्स आप लोगों को डिलीट कर देने हैं, क्योंकि ये चैप्टर्स जो हैं ये पूरे के पूरे डिलीट हो गए हैं। सबसे पहले areas of parallelogram and triangles delete हो चुका है ये चैप्टर। फिर कंस्ट्रक्शंस बच्चों को डिफिकल्ट लगता था तो ये भी हटा दिया है सीबीएसई ने। उसके बाद ये तो बहुत ही सिंपल सा चैप्टर था यार, प्रोबेबिलिटी बहुत ही अच्छा था, बट ये भी हटा दिया गया है। तो ये तीन चैप्टर्स बिल्कुल आपको हटा देने हैं, आपको नहीं पढ़ने हैं। फिर देखो उसके बाद अब हमें पढ़ना क्या है, तो ये चैप्टर्स पढ़ने हैं। नंबर सिस्टम में रियल नंबर्स हमको देखने हैं, रैशनलाइजेशन यहाँ पर हम पढ़ेंगे। इसमें जो 1.4 एक्सरसाइज है ना, पुरानी एनसीईआरटी में वो डिलीट हो चुकी है, अब आप लोगों को नहीं पढ़नी है। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, नेक्स्ट है पॉलिनोमियल्स। पॉलिनोमियल क्या होता है, बेसिक डेफिनेशन देखेंगे हम, थोड़ा आइडिया हम जीरोस का लगाएंगे कि एक पॉलिनोमियल के जीरोस क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो फॉर्मूलाज हैं, आइडेंटिटीज होती हैं, इनका वेरिफिकेशन देखेंगे, इनको हम कैसे यूज करेंगे ये भी देखेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, यहाँ पर 3.3 एक्सरसाइज जो है वो एंटायरली डिलीट हो चुकी है। अब देखो यहाँ पर कुछ भी डिलीटेड नहीं है, ठीक है, सब कुछ आपको पढ़ना है। यहाँ पर डिलीटेड था तो मैंने लिखा था, यहाँ पर कुछ भी डिलीटेड नहीं है, यहाँ पर 3.3 वाली एक्सरसाइज डिलीटेड है और बाकी सब चीजें हमें बेसिक जो हैं पढ़नी है, ठीक है। ऑर्डिनेट क्या होता है, एब्सिसा क्या होता है, कोऑर्डिनेट हम किसको बोलते हैं, ये सब, ठीक है। एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, जो पूरा प्लेन है उसको हम अच्छे से स्टडी करेंगे। फिर उसके बाद आता है next chapter, linear equations in two variables. Variables क्या होते हैं, ठीक है, जैसे इस तरीके से कोई भी इक्वेशंस मैंने लिख दी है, अब यहाँ पर अगर मैं x की वैल्यू चेंज कर दूंगी तो यहाँ पर कुछ डिफरेंट रिजल्ट आएगा, है ना, और y की वैल्यू चेंज कर दूंगी तो डिफरेंट रिजल्ट आएगा। तो इनको हम इक्वेशंस कहते हैं टू वेरिएबल्स, जहां पर दो वेरिएबल्स होंगे x और y, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर पढ़ेंगे। इसमें क्या एक्सरसाइजेस डिलीटेड हैं, तो 4.3 और 4.4 ये हमको नहीं पढ़नी है, बाकी सब चीजें इधर पर हम लोगों को पढ़नी है, ठीक है। फिर देखो नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं। नेक्स्ट है ज्योमेट्री। तो सबसे पहले यहाँ पर हम यूक्लिड्स ज्योमेट्री पढ़ेंगे। यहाँ पर कुछ भी डिलीटेड नहीं है, आपको पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ना है। बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है, ठीक है, और यहाँ से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, तो इसको हम लोग देखेंगे। फिर लाइंस एंड एंगल्स पे आ जाते हैं, तो 6.3 वाली एक्सरसाइज आपको कट कर देनी है, नहीं पढ़नी है, बाकी सब कुछ आपको यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। एक्यूट एंगल क्या होता है, ऑब्ट्यूस क्या होता है, राइट एंगल क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में आगे हम पढ़ेंगे, ये सब कुछ आप लोगों को देखना है, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल अभी बताया, और यही है हमारे पास ट्रायंगल वाला चैप्टर जहां पर ये सब कुछ हम पढ़ रहे होंगे। 7.4 एक्सरसाइज डिलीट कर देना, उसके अलावा सब कुछ आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। ये सब हम लोग देखेंगे, कॉन्ग्रुएंसी अच्छे से पढ़ेंगे क्लास 9th में, फिर सिमिलैरिटी हम बाद में क्लास टेंथ में पढ़ते हैं, ठीक है। फिर हम आ जाते हैं क्वाड्रिलेटरल्स में, बहुत सिंपल है। अब यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल अगर मैं बना दे रही हूँ, वो होता क्या है, क्या इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं, क्या फॉर्मूलाज हैं, कितने टाइप्स के क्वाड्रिलेटरल्स होते हैं, पैरेललोग्राम किसको कहते हैं, रोम्बस क्या होता है, ये सब डिटेल में इस चैप्टर में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट चैप्टर देख लेते हैं। आ, अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़, यहाँ पर कुछ भी डिलीटेड नहीं है, सब कुछ हमें पढ़ना है। यहाँ पर हमारे पास डिलीटेड था तो मैंने आप लोगों को बता दिया था। उसके बाद सर्कल्स, यहाँ पर देखो सिर्फ 10.5 वाली एक्सरसाइज जो है वो डिलीटेड है, बाकी सब कुछ हमें पढ़ना है। ये सब कुछ हम यहाँ पर देखेंगे, क्या क्या प्रॉपर्टीज होती है सर्कल की, ठीक है, डायमीटर क्या है, और अगर हमारे पास इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से हम कुछ बना रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इस एंगल की वैल्यू कितनी होती है, ये सब जो भी प्रॉपर्टीज है ना, ये सब हम यहाँ पर पढ़ते हैं। कॉर्ड क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है, ये जो टर्म्स होते हैं, इन टर्म्स को अच्छे से हम लोग सर्कल वाले चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे। फिर आ जाते हैं मेंसुरेशन में, तो यहाँ पर सबसे पहले एरिया ऑफ अ ट्रायंगल हम देखते हैं, ठीक है, यूजिंग हेरोन्स फॉर्मूला। तो हेरोन्स फॉर्मूला इधर पर हम देखते हैं, यहाँ पर 12.2 वाली जो एक्सरसाइज है वो डिलीटेड है, ये हमको नहीं पढ़नी, ठीक है। उसके बाद देखो सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स, यहाँ पर तो सभी इन्होंने हटा दिया है, इसको डिटेल में क्लास टेंथ में हम लोग पढ़ेंगे। तो 13.1, 13.2, 13.6 ये डिलीटेड हैं, ये हमें नहीं पढ़नी है। इसके अलावा बाकी सब हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्फेयर्स देखेंगे which includes the hemisphere also, ठीक है। ये स्फेयर हो जाएगा और इसका आधा हिस्सा हमारा हेमिस्फेयर हो जाएगा और ये थ्री डी में होता है। यहाँ पर तो मैंने टू डी में ड्रॉ करा है बट एक्चुअल में ये थ्री डी में होता है, ठीक है। And then right circular cones, तो बस इतना ही हमको इधर पर पढ़ना है। फिर हम आ जाते हैं स्टैट में, which is the last chapter. Probability तो हमारा क्योंकि डिलीट हो चुका है, तो स्टैटिस्टिक्स में भी ये तीन एक्सरसाइजेस डिलीटेड हैं, ये हमको नहीं पढ़नी है। लगता है सीबीएसई ने ना आपकी ही बिल्कुल बात सुन ली है और सब कुछ ही काट दिया है। यहाँ पर बहुत ही लिमिटेड चीजें बची हैं अब मैथ्स में, ठीक है। तो क्या क्या हमें पढ़ना है, बार ग्राफ हम देखेंगे, हिस्टोग्राम्स हम देखेंगे, ठीक है, with variable baselines and frequency polygons. ये क्या होते हैं इनको हम डिटेल में चैप्टर्स में पढ़ रहे होंगे। अगर आप लोगों को वन शॉट लेक्चर्स चाहिए हैं for class 9th as well, so definitely let me know in the comments box, ठीक है, कॉमेंट बिलो, एंड हम लोग डेफिनेटली इनके वन शॉट भी लेके आएंगे। तो बस यार पूरा सिलेबस जो है हमने डिस्कस कर लिया है, क्या हमारी यूनिट्स आ रही हैं, क्या चैप्टर्स डिलीटेड हैं, सब कुछ आपको मैंने बता ही दिया है। सो आई होप डिटेल में सिलेबस आप लोगों को समझ में आ गया होगा। So that is it for this video. हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best.